शू किड्नी ट्रांस्प्लांट पची लाइफ नॉर्मल नथी रहे थी किड्नी ट्रांस्प्लांट पची नॉर्मल जीवन मड़े शू किड्नी ट्रांस्प्लांट एक जवखत कराए नहीं किड्नी ट्रांस्प्लांट हम काफी बार कर सकते पहला ट्रांस्प्लांट अगर खराब हो जाए तो सेकेंड ट्रांस्प्लांट कर सकते थर्ड ट्रांस्प्लांट इवन फोर्ट ट्रांस्प्लांट भी कर सकते अपने संस्था में हमने थर्ड ट्रांस्प्लांट तक किय शु एक वाखत नकी थाए के किड्नी ट्रांस्प्लांट करावानू छे तो बहुँच लांबा समय माटे ट्रांस्प्लांट माटे वेट करवू पड़े छे जिन्रली फैमील वेंबर अवेलेबल होई तो चारती छो वीक माँ ट्रांस्प्लांट शक्या छे शु कोई पढ किड्नी कोई पढ दर्दी ने अपने ट्रांस्प्लांट करी छकिये ना किड्नी ट्रांस्प्लांट माटले गणू मैचिंग कर वो पड़ ओचे गणी वार कुणली भले ना मढ़े पर गुण मरता होई अने जगड़ता ना होई तो पन चाली जाये छे शुद्धाइबिटीस के ब्लड प्रेशर ना दर्दियोंने एजिली ट्रांसप्लांट माठे किड्नी नथी मरती होती ड्रांसप्लांट इतले जुनी किड्नी कारवानी और नवी किड्नी लगावानी नई नार्मली अगर अपनी ओरिजनल किंडीस में कोई बीमारी नहीं है तो वो किड्नी वही पे रह सकती है और नई किड्नी अपनी अलग जगे पे नए स्थान में लग सकती है अगर किड्नी टांसप्लांट करा है थो डोनर अने रेसिपयंट बनने ऊनु बलइड ग्रूप सेम अज हौ जो हई है और किड्नी टांसप्लांट थाई जाये चे ऐह ना पछी हो स्थिव दशों परेगनेंट ना थाई शके transplant का काम अपनी झिन्दे की Normal लाना है को इस फरी एक साल बाद एक साल प्रिगनेंट हो सकती है और नॉर्मल डिलिवरी हो सकती है जो लामबा समय माटे dialysis कराई हो होगे तो शू किड्नी ट्रांस्प्लांट करावाए ना डालीसिस केटलोब पं समाई करी हुए ट्रांस्प्रांट गमीतारे करी शकाये चे पन् एतलोई जल्ली करा भी है एपनों सारू कारेंगे डालीसिस पर रेवाती कॉंप्लिकेशन वत्ता जाए चुछुग किड्नी ट्रांस्प्लांट नी सर्जरी ए गरिश्की सर्जरी के व आ बनने शब्द जैरे आपने भेगा सांबडिये ने त्यारे आपना मगज मा आपने खतरनाक सर्जरी नो आबाज थतो आए छे पण आ सर्जरी ने लईने आजू बाजू घणी बदी गेर मानने ताओ छे अने घणा बदा भाय एवा होई छे जे भाय आपने खोटे-खोटे लागेला होई अने एटलेज किड्नी ट्रांस्प्लांट ने लईने बद्धिज माहिती एककच वीडियो मा तमारा सुधियू ल बन्यवनों इंट्रोडक्शन हूँ आपवा मांगो छो सौथी पेला हूँ क्या आयो छो तो हूँ आयो छो मुल्जी बई पटेल यूरोलोजीकल होस्पिटल मा जे नडियाद ना किड्नी होस्पिटल तरीके ओडखाई छे आखा देश मां किड्नी मां कोई पन कॉंप्लिक मागो duliक धूरोड केड़ीकैटिड केस आवें तो दॉक्टर्स एू सजेस्ट करता होँगे नडियाद ना किड्नी होस्पिटल मा लई जाओ अज किड्नी होस्पिटल छे अने बन्नेव सर जी आपड़ी साते जोड़ाया छे बन्नेव डॉक्टर्स जोडाया चे ए उमुल पटेल एक नेफ्रोलोजिस्ट छे याना कंसल्टन्ट अने एमने अत्यार सुधी 800 डाइरेक्ट ट्रांस्प्लांट कराएला छे पंदर सो ट्रांस्प्लांट मां टीम मेंबर हता अने लगभग छेला 10 वरस्ती मुल्जीबाई पटेल यूरोलोजिकल होस्पीटल साथे जोड आयला छे एक वकट एक फिजीचन एक नेफ्रोलोजिस्ट कई दे छे के आ ट्रांस्प्लांट थाई शक्से एना पची काम आवे छे एक सर्जन नूँ एक यूरोलोजिस्ट नूँ आने ए सर्जन छे डॉक्टर अभीजीद पाटिल अत्यार सुधी साधा 700 किद्नी ट्रांस्प्लांट करेया चे या मुल्जी बै पटेल यूरोलोजीकल होस्पिटल मा एक रिक्वेस्ट हुँ तम ने करीज के डॉक्टर अभीजीत पाटेल चे आमने आपने सवाल तो गुजराती मा पूछी सू पण आपने बद्धा हिंदी पिच्चार हो जो है जे हिंदी समझी शक्ये छे ने ये वधारे कमफटेबल जे हिंदी मा जवाब आपवा मा अटला लामबा इंट्रोड़क्षेन पची अव네 उँप लला प्रस्ण पराईज जे पूछा मांगोुजोंओं हुँ टॉक्टर हारधिक पटेल न फे चे факे सर् किड़नी ट्रंस्पलांट कर्वानी जरुरत क्या हरें पडें किड़नी ट्रांस्परां करवानी जरूरत माते नौ आइडियल टाइम छे जारे डायलिसिस करवानी जरूरियात लागती होए येटले कि जेपन पेशन किड़नी फेलर स्टेज 5 मां पहुंचया होए आपने लागतो है कि आप पेशन नेक्स फ्य मन्स मां डायलिसिस करवानी जरूर पड़ से एडियल टाइम छे पन क्यारे एउ न थी कि आप ट्रांस्परां माटे गणा लेट थाई गया चे डायलिसिस चालू करया पची पन ट्रांस्परां करवू शक्य बने चे गणा खारा केस सामा पेशन ने लास्टेज मां खबर पड़ती होचे जाए डायलिसिस ओलेडी चालू थाई गई होए चे यहले किड्नी टांस्परां माटे क्यारे पन रुकावानी जरूर न थी येटलू जल्दी करी येटलू गणू सारू फची सर किड्नी मां प्रोढ़स्टे ओं जडायलिसिस जरू एक येटलिर न यी खबर पड़ाय पकानूण मां खबरेड़्दे होई चालू थानी पड़ जिद्सब्रे न के घिटैनी खाऊँ लない वार्ण बदलाता हुआ अवा विक्नेस ठाक लाक हो हीमोगोबीं घट और बलड पिशर वद दो नानी उमर में जारे पर बलड पिशर वदे त्यारे 90 पसंट मा किड्नी ना लिदे ज बलड पिशर वद तो अचे नानी उमर ना पेशंट आप बलड पिशर न इग्नॉर कर वना चोगे तो पछी सर किड्नी एक वखत आब दा लक्षण देखाया उहूं डॉक्टर पासे गया तो पछी किड्नी मा नाना मोटो कोई भी प्रोब्लेम आवे तो किड्नी ट्रांस्प्लांटाज करवी पड़े के पड़े प्रोब्लेम्स दूर एमनेम भी करी शक्किये चे किड्नी फेल्यवर के किड्नी बीमारी कया स्टेज पर डाइग्नोस थाया यूद ऑन पर pais निरभर करे हैं, घणी खरी बीमारीziehen के सरुआत्मान निरधां थाया यूद्यपर,ेर्णी तो पर नौत करए किड्नी बीमारीकईकी स्थीवर्स करी henी ठाया सब्सक्राइब तो पची सर अवे ट्रांस्प्लांट नी बात करिये के एक वख़त ट्रांस्प्लांट करवानू नकी थाए तो केटलो समय लागे छे कोई पाण दर्दीने बीजी किड्नी मेडवता जे वेटिंग पीरेड चे माँ वस्तु में चे के तमें जो एडवांस मां तेयारी करी राके हो तो वो वेटिंग न थी पचिए एडवांस मां तेयारी ना करी हो तो पची लीगल फॉर्मालिटीस मांटे बैथी चार वीग वेट करवी पड़ेचे काराएं कि हमां डॉक्यूमेंट सब्मीट करवा पड़ेचे गवर्मेंट नी परमीशन लागे छे अने पची ओपरेशन थाए चे गणी बार दर्दी नी कंडीशन स्तीर नायों तेने डालीसिस पर राके ने दर्दी नी कंडीशन स्तीर करवी पड़ेचे एमा पन वेट लागे चे पन अने एवरेज वेटिंग पीरियाद चार थी छो वीग छे जो परीबार नू कोई चे पर आपड़ेशन पर आपने जीवव पड़ेशन पर डालीसिस कितलो रेगुलरी करा रहू पड़ेशन रेगुलरी एटले वीग मा बैथी त्रों वा करा पर तो अगें पेशन ना यूरीन आउपूट अने पेशन नी किड़नी बग़वाना कारण ओं निरब़ करेचे पर लाम्बू अने सारो जीवन जो ये डालीसिस पर तो वीक मा त्रों वार कंपल सारी छे अवे एक वखत नक्की थाई जाएछे के किड़नी ट्रांस्प्लांट कराऊँ चे कदाच किड़नी भी मड़ी गई चे तो पछी के वाँ टेस्ट करावा पड़े ए ओड़कवा मा फोर्चुनेटली अत्यारे टेकनोलोजी मेडिकेशन टेकनोलोजी और जिम मुझे अपनी टेस्ट अवेलेबल शे मुझे आपड़े ब्लग रूप वीरूदना पन ट्रांस्प्लांट करी छे अनि जहरे मैचिंग सारू ना होय तैरे पन ट्रांस्प्लांट करी चे आजनी तो एक नवी टेकनोलोजी थाए आनी शरूवात केटला वर्षो पहला थे इति अपक्रोस द ब्लग रूप जे ब्लग रूप नो में ट्रांस्प्लांट करे चे अनि शरूवात अल्मुस्ट अल्मुस्ट ब्लग रूप विरूद ना होय चे अनि स्वामादी पत्यास ट्रा तेर मां अमें करीती इंडिया नी बार एंट नो में चरूआट थे इना पहला चुटा चवाय था ता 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 पर एक रेगुलस अरूवात थे थाई चे अनि आज तुदी में अमें अल्मुस्ट बसों नी आज पास ब्लग रूप विरूद ना किनी ट्रांस्प्लांट करी अब आई एंड ट्रांस्प्लांट प्रोसीजर उपर तो पची सर अट्रांस्प्लांट प्रोसीजर होई सुएट ले आमामारे बेव बाजुदी समझ वूछ जह कि डोनर नो प्रोसीजर सुच है कि यह किड़नी आपी रही हुछ ए औन्हें रेसीपियंट ने कही रीते तो उसको ऑपरेशन से बहुत जाधा दिक्कत नहीं होनी चे तो डोनर सर्जरी ऐसा होता है कि एक जमाने में अपने ओप इन निकालना है तो एक जमाने में लंबा चीरा लगता था और कि निकलती ती उसे दरदी को काफी दर्द होता था तो इसले दो हजार से अल्मूस्ट ए दिर्बीन से लेपरोवस्कोपी से हम ऑपरेशन करते हैं इसमें तीन छोटे-चोटे होले हैं उससे किड्नी निकलती है और ये या लगता है किड्नी डौनर की दुष their जिसमें kidney donor तीन दिन में अपने घर वापिस जा सकता है, तो उसको क्या है वो अपने दिल से kidney दे रहा है, तो उसको बहुत जाधा दर या वेदना नहीं होनी चाहिए, अब दूसरे तरफ जाते है, जो kidney लेता है, उसको kidney recipient कहते है, अब kidney recipient में जो नॉर्मल अगर अपनी original kidney जो हो चुकी है, उसमें कुछ खामी नहीं है, जिससे अपने body को कोई दिक्कत नहीं है, तो वो kidney अपने original जगे पे रहती है, जो नई kidney आने वाली हो अपने नीचे नए जगे पे, जो यहाँ पे आप देख सकते हो, एक छोटा चीरा लगता है, वहाँ से kidney अंदर जाती है, अब kidney को खून देने की नसे होती है, उनको जोड़ा जाता है, kidney में नया जीव आता है, kidney पिशाप बनाने लगती है, तो पिशाप की नली पिशाप के थेले से जोड़ी जाती है, जिससे की अपना normal पिशाप होना चालू होता है, ये procedure में आप ये पूरा operation होने के बाद एक साधर नो से दस दिन में kidney recipient अपने घर जा सकता है, रिकवरी टाइम कितना होता है सर, के एक वखत डोनर किड़नी आपी नीदी पच्छी तमय की दू के त्रोण दीवसमा घर जाई सके चे, और एक रेसीपियंट नौ दीवसमा, पर नॉर्मल जिंदगी आवता के टलो समय लाग से तो kidney donor अगर हम दूर्बीन से करें तो एक नौर्मल पंदरा भीस दीन में वो अपनी नौर्मल जिंदगी जी सकता है, हेवी काम एक मैने बाद कर सकता है, पर नौर्मल जिंदगी एक दस-पंदरा दिन से चालू कर सकता है, और kidney recipient जिसने kidney लिया है, उसको जनरली एक मैने तक हम कहते हैं कि आप तोड़ा सा रेस्ट लीजिए, एक मैने बाद वो स्लोली स्लोली अपनी नौर्मल अक्टिविटी चालू कर सकते हैं, अवे सर एक वाखत kidney transplant थे यू, नौर्मल अक्टिविटी चालू थेगी पछी, फॉलो अप प्रोसीजर शू होई छे, जिनरली फॉलो अवे चेए, और पाची चार्ति चालू मेने रेगूलर लाइफलोंग चेकब करू पड़तु होई अगर देनी वाद है चेके ट्रांस्प्रांट करे बची लाइफलोंग दवा लेवी पड़ती होई चे जो किटनी चला भी तो दवा लेवी पड़े चे अन्य बीमारी उच ट्रांस्प्लांट पची पर रेगूलर दवा गोड़ी लेवी तो पड़े चे अवे सर दमेगी दुआ दवा गोड़ी लेवी पड़से तो एक किटनी ट्रांस्प्लांट पची किटला समय माटे चाले चे इतले किटला समय चाल से एक नक्की होई पहले थी यो नक्की करू डिफिकल्ट चे पर गणावादा में प्रेडिक्शन लगावता है अंदाज लगावता हुए अमारा हुस्पीटल नो पोता नो जे अनुबव छे तो अनेन एवरेज आमें सो किद्नी ट्रांस्प्लांट करिये तो स्वामाथी अल्मुस्ट सेवन्टी सेवन्टी दादा नेवरे अल्मुस्ट सेवन्ट सेवन्ट नो जो तो यज दोईंग वेल अच्छी ए शुरत महारे अचे अन्युट यहारे बड़ेंग किद्नी आपी ति तैरे किद्नी ट्रांस्प्लांट नो सक्सेस और लांगड़ी तो लांगड़ी निया चाय सब्सक्राइच ता साल बरपे और हर साल में यह बार राना जरूर है यह जब डोनर हमें पास आते हैं तब उनका ब्लड पेशर शुगर चेक करते हैं पिशाप में को इंफेक्शन है कि निए हुँन में क्रियाटनी जो किडनी का मातरा दिखाता है वो देखते हैं और पिशाप में प्रोटीन आत तो ये हर डोनर में सवाल आता है दुनिया में अब तक लाखों ट्रांस्प्लांट हुए और हमारे होस्पिटल में 4000 ट्रांस्प्लांट तक हो चुके और डोनर अगर अपने खुद का ख्याल और फॉलॉप सही से रखे तो इनके जिंदगी में कुछ ज्यादा अफेक्शन नह करते हैं अगर दूसरे वक्त ट्रांस्प्लांट लगा तो हम लेफ साइड कर सकते तीसरे बार लगा तो और इस साइड उपर कर सके या ओरीजनल किड़नी सको भी निकालके वहां पे हमने नई कीड़नी भी भी बिठाई है इटले अगर कोई व्यक्ति ने त्राण़ वक्त कराओ पड़िए तो एक पॉसिबिलीटी छे के एमना चरीर मां पांच-पांच किड्नी होए तो बीजी चे चुनी किड्नी छे प्रॉब्लेम क्रियेट ना करें यह अगर ओरीजनल किड्नी में कोई बीमारी ना हो और वो अगर छोटी हो चुकिया और कोई अपने बॉडी को दिक्कत नहीं दे रहे हैं तो वह अपने बॉडी में सेफली रह सकती है एक वखत सर ट्रांस्प्लांट थे हैं यहारदिक सर ने पूछवा मांगो चुके ट्रांस्प्लांट थाई जाए एना पछिया किड्नी नू ध्यान रखवा तमें किडू क्या दवा ने जरूरी छे ने किड्नी रखवा है वधारे इंपोर्टन्ट थे जब्यान राखवानो चे अर्ट रांस्प्लांट थे ले फोरें बॉडी आपड़ाम जयां क्यों बार्न वश्ता थे आपड़ी माँ आवे तो आपडे लिए रीजेक्ष्ट करणा है ज़े बॉडे करे करे करें ले ले दवा किद्नी चलाव मांटे खुब जगत त्यानी चे अन्य हमारा दरेक दर्दी ए दवा साते गणा लाबो जीवन जीवता हुआ चे अम्मुक दवानी साइड इफेक्ट आपने सहन करवी पड़े चे जरे अमने लागेक साइड इफेक्टों वधे चारे में दवा चेंज कर दवा ओची करिये छे एना उपारान डायबीटिस आने ब्लर प्रेशर जें दरेक नहीं आख दुए उतुपन जे दर्दी ने डायबीटिस के ब्लर पैशर रह था आनने एवक्ट्वाने ऐनी च्योनी बगण्मान गणोष्पराण लक्स येक्टनी में उनी यह करने कि भी को अगल कि उर्णाव सुद्द हो अधियो क्या प्रांस्प्लान्ट आप चाहि है। तो कही रीधे राखी शकूँ अ किड़नी बाकी बोड़ी ना पार्ट नी जरूरी छे हार्ट होई किड़नी होई लिवर होई दरेक मां हेल्दी लाइफशाल लोको अल्टरनेटिव न थी हेल्दी लाइफशाल मिन्स फूड वाटर एक्सराइज स्लीप अचार वस्तों रेगुलर ध्यान लेवा मावे तो दरेक बीमारी ती दूर रही शकाए छे खासकर इने कौने ध्यान राखू जये मां पारिवाले किड़नी बीमारे ये लोको जल्ली जाकर प्माटे जहूँ ज जोई है बीजू के पेंग किलर नो एक्सेसिव यूज जनरली पेंग किलर नी जरूर दरेकने करेक पड़ती जोएछे ऐसे डोक्टर अमारे पंट जरूर पड़ती होएछे पण अमें एक नीएम राखेचे गर्मा के वरसमां एक पत्ता थी वदारे वपरावू ना जोई ह जो आपना गर्मा दवा दुखावनी दवावनों मेडिकेशन नो यूज एक स्ट्रीप करता वदारे चे मतलब के प्रोड्लेम चे आपने प्रोड्लेम्स हो जो जो ये नाके दुखावनी दवा लेवी चे ये अन्ने अत्यारे गणुबदू, नेचरोपेथी अन्ने प्योर आयरुवदीग इस वेरी गूड पर आयरुवदीग नामे घणी बदी जगया है बस मा दुखावनी दवाओ येनों भुक्को बेचातों रहे चे अन्ने दर्दी ये लिदा पाची गणू सारू महसूस कर रहे चे ये बदीपन अन्नेसेसरी दवाओ ती दूर रहू जोगोजो जो ये जरूर पुर्ती दवालो का मगदनी दवाओ टालो ब्लर पेशन द्यान राखो डाइबीटी दैना को तो कि इन आटोमेटिक सारी रहा है बदाना मनमें से वदारे पाणी पीवानी जरूर नोच जैने स्टोन नी भीमारी ओछी बाकी नी बीमारी मा अना सिवे किड़नी मांटे अलग थी कोई क्या लेवानी जरूर होती ना थी अवे एक एक्स्ट्रा सवाल यह बात सही नहीं है अपने को पानी जादा पीना है ताकि जो छोटी स्टोन हो वो अपनी पिशाप कीनली 6 mm के होती है लोगों को लगता है कितने भी बड़ी पत्री हो मैं पानी जादा प्यूंगा तो पत्री निकल जाएगी और काफी टाइम तक उस पत्री के लिए वो रुखते है कि यह निकल जाएगी बियर पीने से पत्री निकलती है यह मित है और पानी पीना पानी अपने लिए सबसे बड़ी दबा है किड्नी ने लईने मने तो आजे घणीमदी वस्तु ओ जानवा माड़ी छे आजे वो मुलजी भाई पतेल यूरोलोजीकल होस्पेटल मा नडियाद मा आयो छो अने डॉक्टर हार्दिक पतेल डॉक्टर अभीजीत पतेल तमें मने समय आपे हो एना बदलों खुब-खुब आबारी चो तमारो तैंक्यू सो मच सर सर सुधी पहुचाडवा नी जवाबदारी मारी सर ने पुछी ननों जवाब़ू कमेट मा रिपलाई करीच के पची स्कृरीन ऊपर देखाई चे ए नमबर उपर तमें कॉल करीने डिरेक्ली मुल्जी भै पटेल यूरोलोजिकल होस्पेटल माँ पूछी शको छो आ वीडियो नी माहीती तमने गमी एसे किड्नी ने लईने बहुझ इंपोर्टेंट माहीती में पहुचाडीचे तमारा सुधी सरना मध्यम थी आवी माहीती जोवा माटे वी टीवी गुजराती डाट कॉम जोता रहे जो आपने फरी माडी शू धन्यवाद धैंक्यू सो मच सर